नमस्कार, आप देख रहे हैं dtv bharat और मैं हूं आपके साथ निर्भय किशोर। बिहार में शराबबंदी को लेकर के लगातार सवाल उठ रहे हैं सरकार पर। दूसरी तरफ जो पीड़ित परिवार है वो अभी भी सरकार से आस लगाए हुई है कि सरकार उन्हें मुआवजा देगी। सरकार से उम्मीद इस बात की है कि उन्हें राहत मिलेगा। सरकार की तरफ से ऐसी कोई घ-, घोषणा अब तक नहीं की गई है और ना ही उम्मीद दिख रही है। लेकिन इन सबके बीच में अपने संसदीय क्षेत्र बेतिया पहुंचे बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सह स्थानीय सांसद SANJAY JAISWAL ने उस इलाके का दौरा किया जहां पिछले दिनों शराब कांड के बाद 16 लोगों की मौत हो गई थी। वो इलाका था नौतन थाना क्षेत्र। दरअसल सोमवार को बेतिया के दक्षिण तेलुआ पंचायत में जहरीली शराब पीने से 16 लोगों की मौत के बाद स्थानीय सांसद SANJAY JAISWAL इलाके में पहुंचे थे, जहां पर उन्होंने पीड़ित परिजनों से मुलाकात की। वार्ड नंबर 3 में एक पेड़ के नीचे बैठकर दो मृतकों के परिजनों से बात की और वहां से निकलने लगे। उसके बाद ग्रामीणों ने उनकी गाड़ी को घेर लिया और बेतिया सांसद के खिलाफ ग्रामीणों ने जमकर नारेबाजी की। ये तस्वीरें देखिए किस तरीके से जब सांसद महोदय का काफिला उस इलाके से गुजर रहा था, इस दौरान लोग वहां उग्र हो गए और गाड़ी को घेर लिया। ये तस्वीरें आप देख सकते हैं किस तरीके से सांसद महोदय की गाड़ी को लोगों ने घेर लिया और प्रदर्शन करते हुए नजर आए। उग्र लोगों को के बीच से सांसद महोदय की गाड़ी को निकलने में घंटों लग गए। ये तस्वीरें देखिए, ये तस्वीरें नौतन की तस्वीरें हैं, नौतन के दक्षिणी तेलुआ पंचायत की, जहां पर ये पूरी तस्वीरें दिखी है। लोगों की साफ तौर पर सांसद महोदय से मांग थी कि सरकार के तरफ से जल्द से जल्द मुआवजा की घोषणा कराई जाए, साथ ही साथ पीड़ित परिवार को राहत दी जाए और इसको लेकर के लोग नाराज वहां रहे। साथ ही साथ जो वहां स्थानीय पत्रकार पहुंचे थे उन लोगों ने भी एक एक करके सांसद महोदय से कई सारे सवाल पूछे। शराबबंदी की विफलता, इसके साथ साथ आखिर में अब तक कार्रवाई कितने लोगों पर हुई, किस पर कार्रवाई होगी, यहां तक कि जिला प्रशासन शराबबंदी के बाद क्या कुछ कर रही है, क्यों इस तरीके से मौतें हो रही हैं, इससे पहले जो घटनाएं घटी उसको लेकर के भी लगातार सवाल पूछे गए और अब एक बार फिर से सवाल उठने लगा है। इन 16 मौतों के आखिर जिम्मेदार को कब तक सरकार सामने लाएगी, कई सारे सवाल थे और इसको लेकर के लोगों ने प्रदर्शन किया। सांसद महोदय के साथ बिहार सरकार के पर्यटन मंत्री नारायण प्रसाद के बेटे भी मौजूद थे, जहां पर लोग भी उनके साथ, ये देखिए ये तस्वीरें नारायण प्रसाद के बेटे हैं, किस तरीके से लोग उनको खींचते नजर आ रहे हैं। लोग इन लोगों से राहत की उम्मीद कर रहे थे। हालांकि इस हंगामे के बाद, इस प्रदर्शन के बाद सांसद SANJAY JAISWAL और बिहार सरकार के पर्यटन मंत्री नारायण प्रसाद के तरफ से कुछ पीड़ित परिवारों को राहत भी दी गई। बाज़ाब्ते इसके लिए एक एक लिफाफे दिए गए। इस लिफाफे में कहा यह जा रहा है कि पाँच पाँच हजार रुपए दिए गए थे। हालांकि सवाल को लेकर के जब सांसद महोदय से पत्रकारों ने पूछ दिया कि कितनी राशि राहत के तौर पर दी गई है, तो उन्होंने कुछ बताने से इनकार करते हुए कहा कि यह व्यक्तिगत तौर पर पीड़ित परिवार को राहत स्वरूप राशि दी गई है। लेकिन जिस तरीके की तस्वीरें देखी, ऐसे में बेतिया के सांसद SANJAY JAISWAL और बिहार बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष को घंटों लोगों ने घेर कर रखा और लोग लगातार इस पूरी स्थितियों के बाद सरकार से सवाल पूछ रहे हैं, सिस्टम से सवाल पूछ रहे हैं और इसी का भुगतना स्थानीय सांसद को भी भुगतना पड़ा। घंटों लोगों ने वहां पर प्रदर्शन किया। तो देखा आपने किस तरीके की तस्वीरें रही और ऐसे में अब जिस तरीके की स्थितियां उत्पन्न हुई है, ऐसे में लोग ये भी मांग कर रहे हैं कि बिहार में जो शराबबंदी है उस शराबबंदी को खत्म कर दिया जाए, बल्कि सख्ती के साथ नए नियम कायदे कानून के साथ लागू कर दिया जाए ताकि इस तरीके की घटनाएं ना हो। आप क्या चाहते हैं, क्या बिहार में शराबबंदी खत्म हो जाए? कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिलहाल इतना ही, नमस्कार।